बच्चों को मेरा नमस्कार। mk education चैनल में आपका स्वागत है। आइए बच्चों, आज हम वार्षिक मूल्यांकन वर्कशीट 2021-22 कक्षा आठवीं विषय विज्ञान पे कार्य करने वाले हैं। इस वीडियो का सहारा आप तभी ले बच्चों जब आपको कोई चीज़ नहीं बन रही है। तो आइए शुरू करते हैं। आज का हम प्रोजेक्ट कार्य 40 अंकों का यह प्रोजेक्ट कार्य होगा कक्षा आठवीं। बच्चों, आप यहाँ पे अपना अनुक्रमांक लिखेंगे जो आपको विद्यालय से प्राप्त होगा। यहाँ पे आपकी शाला का नाम और डाइस कोड, ये सब चीज़ें आपको आपके विद्यालय से मिलेगी। तो आइए हम प्रश्नोत्तरों पे कार्य करते हैं। इस भाग को आपको छोड़ना है और यहाँ से कार्य प्रारंभ करना है। जब आपका ये वर्कशीट कंप्लीट हो जाएगी प्रोजेक्ट कार्य की, तो आपको अपने कक्षा शिक्षक के पास इसे जमा भी करना है। देखते हैं बच्चों, दिया है प्रश्न को पढ़कर निर्देश अनुसार उत्तर लिखिए। वन मूलन यानी वनों की कमी के कारण इससे होने वाले परिणाम, वन्य जीवों के वन्य प्राणियों के जीवों पर इसका प्रभाव व वनमूलन का स्थायी हल सोचना, इन बिंदुओं पर अध्ययन कर जानकारी एकत्रित कर लिखिए। पहला प्रश्न बन रहा है कि वन उन्मूलन के कारणों को प्राकृतिक एवं मानविक मानव निर्मित में वर्गीकृत करके लिखिए। तो प्राकृतिक कारण हो जाएंगे मरुस्थल को बढ़ावा देना, बाढ़ आना, भूकंप, सुनामी, चक्रवात, तूफान आना और भूमि का कटाव होना। और मानव निर्मित कारण में मकान बनाना, खेती करना, औद्योगिक इकाइयों का निर्माण करना, रेल मार्ग निर्माण करना, सड़कों का निर्माण करना इस प्रश्न के अंतर्गत शामिल होगा। अब देखते हैं वनोन्मूलन से होने वाले चार दुष्परिणामों की सूची बनाइए। तो वनमूलन से होने वाले दुष्परिणाम देखेंगे। पृथ्वी पर ताप के स्तर में वृद्धि होना, पृथ्वी पर वर्षा की कमी होना, ग्लोबल वार्मिंग के कारण ताप वृद्धि, वन जीवों की संख्या में कमी होना, ये इसका प्रमुख कारण हो जाएगा, दुष्परिणाम हो जाएंगे। अगला प्रश्न है, वनोन्मूलन से वन्य जीवों पर क्या प्रभाव पड़ता है, अपने शब्दों में लिखिए व वन्य प्राणियों के चित्र भी चिपकाइए। तो वनमूलन के कारण वन्यजीव की संख्या में कमी हो रही है तथा उनके आवास समाप्त होने के कारण वन्यजीव अन्य क्षेत्रों की ओर पलायन कर रहे हैं। आप चाहे तो यहाँ पे पक्षियों के चित्र, जानवरों के चित्र चिपका सकते हैं। तो ये आपका प्रोजेक्ट कार्य के अंतर्गत वन्य प्राणियों के चिप, चित्र चिपकाना भी हो जाएगा। इसके अंतर्गत आपको यह कार्य करना है। राष्ट्रीय उद्यान किसे कहते हैं? डी नंबर का प्रश्न है। मध्य प्रदेश में स्थित किन्हीं दो राष्ट्रीय उद्यानों के नाम लिखिए। तो राष्ट्रीय उद्यान ऐसा उद्यान होता है जिसमें किसी राष्ट्र की प्रशासन प्रणाली द्वारा औपचारिक रूप से संरक्षित किया जाता है, किया गया हो, राष्ट्रीय उद्यान कहलाता है। राष्ट्रीय उद्यान के नाम जैसे मध्य प्रदेश के कान्हा किसली, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान और पेंच राष्ट्रीय उद्यान। अगला प्रश्न देखते हैं बच्चों, वन और वर्षा में क्या संबंध है? ई नंबर का प्रश्न है। तो वन और वर्षा में संबंध, वनों से नमी रहने के कारण तापमान कम हो जाता है तथा जलवायु परिवर्तन होने से वर्षा होती है। वर्षा के कारण जल का बहाव वनों के कारण कम होने से बाढ़, भूस्खलन और भू अपरदा नहीं होना होने तथा इसमें भूमिगत जल स्तर में वृद्धि होती है। अगला प्रश्न है, हमें कागज़ की बचत क्यों करना चाहिए? उन कार्यों की सूची बनाइए जिनके द्वारा आप कागज़ की बचत कर सकते हैं। तो उत्तर देख रहे हैं हम बच्चों यहाँ पे।
कागज़ का निर्माण बांस व अन्य पौधों के द्वारा किया जाता है। कागज़ का निर्माण बांस व अन्य पौधों के द्वारा किया जाता है, जिनके कारण वनस्पति अर्थात ऐसे पादप जिनसे कागज़ बनता है, प्रतिवर्ष उनकी भारी मात्रा में कटाई होती है। कागज़ की बचत के उपाय जैसे कागज़ की थैलियों के स्थान पर कपड़े की थैलियों का उपयोग करना और कागज़ का पुनः चक्रण व पुनः उपयोग करना इसके उपाय हो जाएंगे। अगला प्रश्न देखते हैं दूसरे नंबर का, विभिन्न प्रकार के सूक्ष्म जीवों का अध्ययन कर उनसे प्राप्त संबंधित जानकारी एकत्र करना। सूक्ष्म जीव क्या है? तो ऐसे जीव जो अत्यंत छोटे होते हैं जिन्हें हम खुली आंखों से नहीं देख सकते, इन्हें देखने के लिए हमें सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग करना पड़ता है। इन जीवों को सूक्ष्म जीव कहते हैं। अगला प्रश्न है, सूक्ष्म जीवों को कितने वर्गों में विभाजित किया गया है? नाम बताइए। तो सूक्ष्म जीवों को चार वर्गों में विभाजित किया गया है, जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ और शैवाल आदि। अगला प्रश्न देखते हैं बच्चों, मनुष्य में सूक्ष्म जीवों द्वारा होने वाले सामान्य रोगों की सूची बनाइए। तो क्षय रोग जिसको हम टीबी कहते हैं जीवाणु द्वारा होता है, खसरा वायरस द्वारा, चिकन पॉक्स वायरस द्वारा, पोलियो वायरस द्वारा, टाइफाइड जीवाणु द्वारा और मलेरिया प्रोटोजोआ आदि रोग से होता है। अगला प्रश्न है, वर्तमान में भारतवर्ष में कौन सी महामारी वायरस द्वारा फैल चुकी है? बीमारी का नाम तथा उसके सामान्य लक्षण बताइए। तो वर्तमान में भारतवर्ष में कोरोना कोविड वायरस महामारी फैल चुकी है। सामान्यतः लक्षण सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, गले में खराश, जीभ का स्वाधीन होना, सांस लेने में तकलीफ होना, शरीर में दर्द होना इसके प्रमुख लक्षण हुए माने गए हैं। तो आप कोविड नाइन्टीन के बारे में यहाँ पे लिख सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, हमारे जीवन में सूक्ष्म जीवों के उपयोग तथा हानिकारक प्रभावों को लिखिए। तो सूक्ष्म जीवों के उपयोग जैसे औषधि निर्माण में, एल्कोहल निर्माण में, सिरका, ब्रेड, चमड़ा साफ करने में, चाय पत्ती आदि में इसका उपयोग होता है। अगर हम इसके हानिकारक प्रभाव की बात करें तो पहला है मानव व पौधों में रोग उत्पन्न करते हैं और भोज्य पदार्थों को दूषित करते हैं। तो बच्चों, आज हमने बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पे कार्य किया है। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेगा। आज हमने प्रोजेक्ट कार्य कक्षा आठवीं विषय विज्ञान पे कार्य किया है। आशा है आपको जानकारी अवश्य अच्छी लगी होगी। हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए मेरा नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।